हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम midwifery से रिलेटेड मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ेंगे। तो इसमें सबसे पहला प्रश्न देख लेते हैं। यदि कोई स्त्री सीधी खड़ी रहती है तो उसकी श्रोणी रीढ़ के कितने कोण पर रहती है? श्रोणी यानी कि पेल्विक बोन की बात हो रही है, तो इसका आंसर हो जाएगा सिक्सटी डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन सा एबॉर्शन द एबॉर्शन एक्ट के अंतर्गत आता है? इसका आंसर हो जाएगा थेराप्यूटिक एबॉर्शन। थेराप्यूटिक एबॉर्शन यानी कि चिकित्सकीय गर्भपात। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एलएससीएस के दौरान किस प्रकार का एनेस्थीसिया दिया जाता है? एलएससीएस यानी कि लोअर सेगमेंट सिजेरियन सेक्शन, तो इसके दौरान किस प्रकार का एनेस्थीसिया दिया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा स्पाइनल एनेस्थीसिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरिन में किस हार्मोन की उचित उत्सर्जित मात्रा से गर्भस्थ शिशु के अच्छे होने के संकेत मिलते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रियोल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शिशु हेतु प्रतिदिन कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? इसका आंसर हो जाएगा 110 से 125 calorie per KG body weight per day. Next question देख लेते हैं, प्रेगनेंसी में थर्ड ट्राइमेस्टर की रेंज कितनी होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा 28 से 40 वीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा हार्मोन फॉलिकल्स के मैच्योरेशन के लिए जिम्मेदार है? इसका आंसर हो जाएगा F S H and L H. F S H यानी कि फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन और एल एच यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, गर्भावस्था में सुपाइन हाइपोटेंशन सिंड्रोम का कारण है। इसका क्या कारण है? तो आंसर हो जाएगा compression of IVC. Next question देख लेते हैं, अल्फा फीटोप्रोटीन का स्तर किन स्थितियों में बढ़ जाता है? इसका आंसर हो जाएगा स्पाइना बिफिडा। स्पाइना बिफिडा आप लोग पता है, जो स्पाइनल में ऐसे स्पाइनल में यहाँ ऐसे गोला हो जाता है जिसके अंदर पानी जैसा भरा होता है बच्चे के स्पाइन में, उसी को स्पाइना बिफिडा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी एफ एच आई का पूरा अर्थ है, यानी कि बी एफ एच आई का पूरा नाम, तो इसका पूरा नाम है baby friendly hospital initiative. B से बेबी, एफ से फ्रेंडली, एच से हॉस्पिटल और आई से इनिशिएटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, F S H follicle stimulating hormone का सिक्रीशन किससे होता है? यानी कि एफ एस एच का स्रवण कहाँ से होता है, कहाँ से निकलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा anterior pituitary gland.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रे बेबी सिंड्रोम का कारण निम्न औषधि है। इसका आंसर हो जाएगा क्लोरमफेनिकॉल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरीनेटल पीरियड होता है, पेरीनेटल पीरियड यहाँ पूछ रहा है तो इसका आंसर हो जाएगा 28 वीक की प्रेगनेंसी से लेकर जन्म के बाद 7 दिन तक का समय पेरीनेटल पीरियड कहलाता है। याद रखिएगा 28 वीक, 28 वीक से लेकर जन्म के 7 दिन तक का समय पेरीनेटी, पेरीनेटल पीरियड कहलाता है। Next question is most important diameter of pelvic inlet in, इसका आंसर हो जाएगा डायगोनल कंजुगेट। यहाँ पूछ रहा है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट डायमीटर कौन सा है पेल्विक इनलेट में मोस्ट इंपॉर्टेंट डायमीटर, तो इसका आंसर हो जाएगा डायगोनल कंजुगेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अस्थि के द्वारा वाल्ट का निर्माण होता है? इसका आंसर हो जाएगा दो पराइटल, फ्रंटल का ऊपरी भाग, ऑक्सीपिटल व टेम्पोरल, इन बोन के द्वारा वाल्ट का निर्माण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 20 वीक की प्रेगनेंसी से पहले फीटल लेंथ का मापन कौन से मात्रक द्वारा होता है? ये हो जाएगा C R length. Next question, real time ultrasound scanner का उपयोग किया जाता है। इसका आंसर हो जाएगा गर्भा, गर्भाधारण अवधि के निर्धारण के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है most useful screening test for cancer cervix, यानी कि सर्विक्स के कैंसर में कौन सा स्क्रीनिंग सबसे यूजफुल होता है? उसका आंसर हो जाएगा पैप स्मीयर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परिपक्व ग्राफियन फॉलिकल का व्यास कितना होता है? यहाँ पूछ रहा है मैच्योर ग्राफिकल, ग्राफियन फॉलिकल का डायमीटर कितना होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा 10 centimetre. Next question, IUD intrauterine death का अर्थ है, आंसर हो जाएगा death of foetus after 28 weeks, यानी कि 28 सप्ताह के बाद अगर बच्चे की मृत्यु हो जाती है, फीटस की मृत्यु हो जाती है गर्भ, गर्भ, गर्भावस्था के दौरान ही, तो उसको आईयूडी बोला जाता है। या तो death of foetus during labour, प्रसव के दौरान अगर बच्चे की मृत्यु हो जाती है तो उसको भी इंट्रायूट्राइन डेथ बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, लेबर के दौरान एमनियोटिक फ्लूइड कार्य नहीं करता है, आंसर हो जाएगा हेल्प इन क्राउनिंग, क्राउनिंग में सहायता। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमनियोटिक फ्लूइड की सामान्य मात्रा होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा 500 से 1500 एम एल।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एमनोरिया क्या है? इसका आंसर हो जाएगा absence of menstrual cycle. Next question, मृतजात शिशु कहलाता है। इसका आंसर हो जाएगा जन्म के 21 दिन बाद मृत्यु होना। अगर किसी बच्चे की मृत्यु 21 दिन बाद हो जाती है, उसके जन्म के इक्कीस दिन, 21 दिन बाद हो जाती है तो उसे मृतजात शिशु कहा जाता है। Next question, most specific test for ovulation is, इसका आंसर हो जाएगा यूएसजी यानी कि ultrasonography. Next question, commonest type of vertex presentation, इसका राइट आंसर हो जाएगा right occipito anterior. Most important question है, right occipito anterior commonest type है, और कहीं कहीं पे लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर दिया रहता है। अगर बात करें तो कॉमन में दोनों हो जाएगा, लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर और राइट ऑक्सीपिटो एंटीरियर। अगर मोस्ट कॉमन की बात की जाए तो वो लेफ्ट ऑक्सीपिटो एंटीरियर होगा। Next question, commonest complication of pregnancy in India is, तो आंसर होगा एनीमिया। एनीमिया ही भारत में सबसे ज़्यादा प्रेगनेंसी के दौरान जटिलता पाई जाती है एनीमिया की। ज़्यादातर गर्भवतियों में देखा जाता है कि एनीमिया से वो ग्रसित ही होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नॉर्मल यूट्रस की लंबाई साढ़े सात सेंटीमीटर होती है, प्रेगनेंसी में यह कितने गुना तक बढ़ जाती है? तो पाँच गुना तक, फाइव टाइम्स यानी कि पाँच गुना तक इसकी लंबाई, यूट्रस की लंबाई बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, the best investigation of excess gestational age of foetus is, इसका आंसर हो जाएगा क्राउन रम्प लेंथ। अभी हमने पहले ही भी पढ़ा है सी आर लेंथ यानी कि crown rump length. Next question, internal ballottement परीक्षण किन सप्ताहों के मध्य किया जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि इंटरनल बेलाटमेंट परीक्षण किन सप्ताहों के मध्य किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा सोलह से अट्ठाईस सप्ताह। सोलह से अट्ठाईस सप्ताह के बीच में ही इंटरनल बेलाटमेंट परीक्षण किया जाता है। Next question, most common cause of postpartum endometriosis is, इसका आंसर हो जाएगा streptococcus, streptococcus. Next question, Apgar scoring is based at. Apgar आप लोग जानते होंगे अपगार क्या होता है, अगर नहीं पता है तो मैं अपगार यहाँ पे बता देती हूँ क्या होता है। अपगार बच्चे की स्थिति नापने के लिए एक स्कोर बनाया गया कि इसके सहायता से बच्चे की स्थिति नाप कर उसकी स्कोरिंग की जाएगी, उससे बच्चे की स्थिति को पता किया जा सकता है कि बच्चा कैसा है, अच्छा है कि उसकी स्थिति खराब है।
तो अपगार के प्रतिपादक, जो अपगार स्कोरिंग के पिता एक तरह से क्या कह सकते हैं, तो इसके पिता जनक डॉक्टर वर्जीनिया अपगार थे और इन्होंने अपगार के द्वारा बच्चे की स्थिति नापने के लिए ये बनाया था। तो अपगार का पूरा नाम जान लेते हैं। ए से हो जाएगा अपीयरेंस, यानी कि स्किन कलर, बच्चे को देखकर स्किन कलर उसका जान सकें। पी से हो जाएगा पल्स, यानी कि हार्ट रेट पता किया जा सके। ग्राइमिस, जी से हो जाएगा ग्राइमिसेज रिस्पॉन्स, यानी कि उससे रिफ्लेक्सेस पता किया जा सके। और ए से हो जाएगा एक्टिविटी, जिससे उसका मसल टोन देखा जा सके और पता किया जा सके। और आर से हो जाएगा रेस्पिरेशन, यानी कि उसकी ब्रीथिंग रेट एंड एफर्ट को पता किया जा सके। जैसे बच्चा पैदा होता है तो बच्चे को पैदा होने के पाँच मिनट के बाद, पाँच मिनट के बाद, सॉरी, पाँच मिनट के अंदर ये अपगार स्कोरिंग को देख के बच्चे की स्थिति का पता लगाया जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच मिनट। तो पाँच मिनट के अंदर जो भी पता लगाया जाता है वो सबसे बेस्ट समय होता है, पाँच मिनट ही। तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच मिनट। और आपको उम्मीद करती हूँ कि अपगार के बारे में अच्छी सी जानकारी हो गई होगी। अगर नहीं समझ में आएगा तो मैं इस पर एक अलग से वीडियो बना दूँ बना दूँगी, आप कमेंट करके हमें बता दीजिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कौन सी दवाई मिडवाइफ बिना डॉक्टर के अनुमति के नहीं दे सकती है? यानी कि मिडवाइफ बिना डॉक्टर के अनुमति के द्वारा कौन सी दवा नहीं दे सकती? तो इसका आंसर है मॉर्फिन। मॉर्फिन दवा को कोई भी मिडवाइफ या कोई भी बिना डॉक्टर के अनुमति के ये दवा नहीं दे सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भस्थ शिशु की हृदय धड़कन सुनने का यंत्र है। यानी कि गर्भस्थ शिशु यानी कि जो बच्चा गर्भ में ही हो उसके हृदय की धड़कन को किस यंत्र के द्वारा सुना जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सोनिकेट व डॉप्टेन। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेगनेंसी में सेकेंड ट्राइमेस्टर की अवधि कितनी होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा तेरह वीक्स से लेकर सत्ताईस वीक्स तक। तेरह सप्ताह से लेकर सत्ताईस सप्ताह तक के अवधि को सेकेंड ट्राइमेस्टर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Earliest and most reliable sign of pre eclampsia is, तो इसका आंसर हो जाएगा हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन प्री एक्लेम्पसिया का मोस्ट रिलायबल साइन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेगनेंसी में फर्स्ट ट्राइमेस्टर की अवधि कितनी होती है? तो वो होती है जीरो से बारह सप्ताह तक। बारह, जीरो से बारह सप्ताह तक की अवधि को प्रेगनेंसी के फर्स्ट ट्राइमेस्टर की अवधि कहा जाता है। यहाँ पे आप लोग ट्राइमेस्टर का मतलब समझ रहे होंगे। ट्राइमेस्टर यानी कि हर तीन तीन माह के समूह को ट्राइमेस्टर कहा जाता है। जैसे कि प्रेगनेंसी पूरे नौ मंथ की होती है, पूरे नौ मंथ की होती है, तो इसमें तीन महीने को फर्स्ट ट्राइमेस्टर और उसके बाद के तीन महीने को सेकेंड ट्राइमेस्टर और उसके बाद के तीन महीने को थर्ड ट्राइमेस्टर कहा जाता है। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, ट्राइमेस्टर क्या होता है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.